तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे रिपल वॉरियर्स और लेदर टाइगर्स के बीच में होने वाले BARCELONAT10MATCH के बारे में, जो कि ग्रुप बी का पचासी और छियासीवां मैच यहाँ पे आज खेला जाएगा। और मैच स्टार्ट होगा दोस्तों आज दोपहर एक बजे। और वेदर की बात करें तो रोन रेन के यहाँ पे कोई चांसेस यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। वेन्यू रहेगा मोंटजोइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो आर्टिफिशियल विकेट है, तो कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा, बैलेंस सरफेस होगा। उसके बाद दोस्तों वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल यहाँ पे चौरासी मैच हुए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने यहाँ पे चालीस मैच विन किया है और बैटिंग सेकंड ने यहाँ पे चवालीस मैच विन किया है। और एवरेज स्कोर की बात करें बैटिंग फर्स्ट तो सौ से एक सौ बीस के बीच में आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगी। और लास्ट मैच तो काफ़ी अच्छा रहा, आपने देखा हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो टेलीग्राम है उसमें काफ़ी अच्छा टीम मैंने ओपन टीम दिया था यहाँ पे इस टीम को, और इस टीम के साथ तो मैंने बताया था वाइस कैप्टन चेंज करने का ऑप्शन दिया था, कैप्टनसी सेम था। आ, और देख लीजिए यहाँ पे कितना अच्छा रैंक आया हमारा, 93 रैंक आया था वो जिसमें एक करोड़ वाले में, और काफ़ी अच्छा 93 इसमें है, इसमें तेरह रैंक आया था। काफ़ी अच्छा यहाँ पे हम लोगों ने विन किया है, क्लीन स्वीप किए थे और ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छा अमाउंट यहाँ पे हमने विन किया था। और ये टीम मैंने दिया था दोस्तों, आप लोगों को देख सकते हो, ओपन टीम था ये और काफ़ी अच्छा था। और यहाँ पे और मैं आपको दिखा, कल जो मैंने टीम दिया था दोस्तों आ, कल के टी टेन का, उसमें मैंने बता दिया था कि यहाँ पे ट्रम्प कार्ड हमारा त्रिलोचन सिंह रहेगा और वही कैप्टन बना था। काफ़ी तगड़ी इन्होंने तीन तीन विकेट लिए थे और काफ़ी अच्छा यहाँ पे किया था। मैंने कुलवंत सिंह के बारे में बताया था, शायद बॉलिंग करे ना करे, तो बॉलिंग किया था। टी टेन है, फिक्स नहीं हो सकता, मैंने बोल भी दिया था। देख लीजिए यहाँ पे डिफरेंशियल बने थे, इसमें भी हमने अच्छा खासा विनिंग किया था, देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा रैंक हम में पहुँच गए थे हम लोग और अच्छा खासा यहाँ पे अमाउंट विन किया था। तो दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, देख लीजिए यहाँ पे जितने भी दोस्त लोग हैं मेरे वो भी यहाँ पे विन किए हैं जो मेरे से जुड़े हैं, तो सबके यहाँ पे आपको देख सकते हैं, सब में लगभग अच्छा खासा यहाँ पे हम लोग विन कर रहे हैं। तो आप भी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ से रिपल वॉरियर्स के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे ओपन करेंगे प्रिंस डिमान, देख सकते हैं प्रिंस डिमान का कितना अच्छा खासा रिकॉर्ड है। हर मैच में लगभग ये दो ओवर की आपको बॉलिंग कराएंगे और ओपनिंग में बैटिंग करके देंगे। तो ये कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के प्रबल दावेदार हैं, आप लोगों को बताने का ज़रूरत नहीं है इनके बारे में, कितने अच्छे बैट्समैन हैं आप लोग खुद जानते होंगे और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के प्रबल दावेदार हैं। उसके बाद आएंगे दोस्तों आसिम मकबूल, देख सकते हैं इनका रिकॉर्ड आप आ, जीरो रन, चार रन, तेईस रन, तीस, दस रन। तो ये थोड़ा सा बैटिंग से उतना अच्छा खासा नहीं कर रहे हैं। लास्ट तेईस रन की जो इनिंग है वही ठीक थी इनकी, बाकी उतना अच्छा खासा नहीं है। बाकी आप टीम में इनको ट्राई कर सकते हो करना चाहो तो, अगर आपके लिए प्लेयर्स अवेलेबल हैं तो। उसके बाद दोस्तों राजा वकार खान हर में दो ओवर की बॉलिंग कराना फिक्स है इनका, और ऊपर बैटिंग करने आएंगे तो ये भी टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, इनको भी आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मोहम्मद मसूद विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे ये, और काफ़ी अच्छा ठीक ठाक रहा इनको, तेरह इक्कीस पंद्रह पच्चीस रन की इनिंग खेली है इन्होंने। और अगर विकेट कीपिंग से आपको अच्छे प्लेयर ना मिले तो इनको ट्राई कर सकते हो आप अपने टीम में ज़रूर। उसके बाद करमजीत सिंह हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे आपको, और हर मैच में लगभग इनको विकेट मिला है, देख सकते हैं एक विकेट एक विकेट एक विकेट दो विकेट एक विकेट एक विकेट, हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग कराएगा और आपके लिए विकेट ला करके देगा, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, आप इसको टीम में ट्राई कर लेना। साकिब मोहम्मद देख सकते हैं हर मैच में अभी जब से इन्होंने बॉलिंग मिली है दो दो ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं और दो दो विकेट भी लिया लास्ट मैच में, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, इनको भी अपनी टीम में ट्राई करना। इमरान हुसैन देख सकते हैं बैटिंग ना बॉलिंग से कुछ अच्छा कंट्रीब्यूशन नहीं रहा है तो इनको प्रीफर नहीं करूंगा। अख्तदार खान हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए आपको दिखेंगे और हर मैच में विकेट भी लेने का दमखम रखते हैं, इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है, अच्छे प्लेयर हैं। उसके बाद सजाद इकबाल, कभी कभी इनको बॉलिंग मिल जाएगा तो बोल नहीं सकता, बाकी इनको बॉलिंग बैटिंग बहुत कम मिलती है तो इनको मैं टीम के लिए प्रीफर नहीं करूंगा। एज अ डिफरेंशियल आप चाहो तो इसको टीम में ट्राई कर लेना, बाकी मैं नहीं करूंगा। उसके बाद दोस्तों ईशान इलाही और तौसीफ अहमद दोनों को ना बैटिंग ना बॉलिंग मिल रही है। As a differential grand league में ट्राई करना चाहो तो ईशान इलाही को आप ट्राई कर सकते हो, तौसीफ अहमद को प्रीफर नहीं करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको बेंच के कुछ प्लेयर्स दिखेंगे, अगर ये खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। देख सकते हैं सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने यहाँ पे लिखे हैं। स्टार्टिंग के ओवर आपको प्रिंस डिमान अख्तदार खान और प्रिंस डिमान राजा वकार खान साकिब मोहम्मद आपको डेथ में दिखेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग और डेथ में कौन बॉलिंग कर रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आप देख लीजिए यहाँ पे पूरा रिकॉर्ड है। और चलिए बात करते हैं यहाँ से LIT के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन करेंगे दोस्तों जुनैद अफजल और मोहम्मद अबू। देख सकते हैं जुनैद अफजल हर मैच में एक से दो ओवर की बॉलिंग आपके लिए करा करके ला रहा है और ओपनिंग करेगा तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये बैटिंग से भी ठीक ठाक कर सकता है, तो टीम के लिए प्रीफर कर सकता हूँ, उनके लोग आप प्रीफर कर रहा हूँ, ट्राई कर लेना। मोहम्मद अबू टीम के कैप्टन है और देख सकते हैं इनका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है इनका, और ठीक ठाक इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पाँच छः रन भी के टीम से कोई बना नहीं पाता है, ठीक है, इसलिए ठीक ठाक बोल रहा हूँ। बाकी स्ट्रगल तो हर कोई प्लेयर करता है क्योंकि थोड़ी सी वीक टीम है। और उसके बाद आएंगे अहसान रजा, देख सकते हैं यहाँ से आ, पाँच मैच में इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ख़राब रहा, बाकी एक मैच में पंद्रह रन जो था वो ठीक है। बाकी विकेट कीपिंग करते हैं तो वहाँ से थोड़े बहुत आपको पॉइंट्स देने के चांसेस हो जाते हैं। उसके बाद सजाद अहमद हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग कराएंगे और बैटिंग से भी ठीक ठाक कर लेते हैं, तो इनको अपनी अपनी टीम में रखना, अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको टीम में रखना एज ए प्लेयर। नाविद रियाज ये भी आपके लिए एक से दो ओवर की करा, बॉलिंग करा करके देंगे, प्लेयर अच्छे हैं और लेकिन थोड़ा सा स्ट्रगल इनको बैटिंग बॉलिंग से करते हुए दिख जाएंगे आपको। बाकी इनको टीम में आप ट्राई कर सकते हो करने वाले, ठीक है। मोहसिन रजा यहाँ से ठीक ठाक एक जो प्लेयर हैं बैटिंग सेक्शन से ठीक आपको पॉइंट दे, माइनस में ना ले जाए, तो ये प्लेयर ठीक है, इनको आप ले जा सकते हो। कभी भी थोड़ा बहुत शॉर्ट खेल किए दस सत्रह ग्यारह बीस रन कुछ कर सकते हैं आपके लिए, ठीक है, तो इनको ट्राई कर लेना। उस्मान मोहम्मद देख सकते हैं कभी कभी इनको बॉलिंग मिल जाता है भूले भटके, बाकी हर मैच में इनको बॉलिंग नहीं मिलेगा। बाकी आप चाहो तो एज ए डिफरेंशियल इनको भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद तेला महमूद देख सकते हैं, आ, लास्ट के दो मैच में सात रन और एक रन की इनिंग है, बैटिंग बॉलिंग से कुछ अच्छा नहीं करना है तो उनको मैं प्रीफर नहीं करूंगा। राशिद महमूद कभी कभी ये दो ओवर की बॉलिंग कराने आ जाते हैं, कभी कभी इनको बॉलिंग ही नहीं देती टीम, तो आप एज ए डिफरेंशियल इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बैटिंग से भी अच्छा कर सकते हैं अगर बैटिंग करने ऊपर आए तो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इजाज उल हक, इनको भी टीम के लिए प्रीफर नहीं करूंगा। अली शान को भी अपनी टीम के लिए प्रीफर नहीं करूंगा, तो इनको आप छोड़ भी दोगे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इनको ना बैटिंग मिल रही है ना बॉलिंग मिल रही है। उसके बाद बेंच के कोई प्लेयर है देख सकते हो, इन सब के रिकॉर्ड है, अगर कोई भी खेलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। इफराज अहमद और जोहार खान याद रखिएगा, ये लोग खेलते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और इमदाद खान काफ़ी अच्छी बॉल बॉलिंग करा लेता है ये बंदा, तो देख लीजिएगा, अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे स्टार्टिंग और आपको नाविद रियाज, जुनैद अफजल और डेथ में आपको राशिद महमूद, नाविद रियाज आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो आपको एक डेमो टीम बना करके अभी दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों एक मेरी डेमो टीम जो मैंने बनाई है वो ये है, देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपने कैप्टनसी प्रिंस डिमांड को दिया है और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे अख्तरदार इकबाल खान को दिया है। आप वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं आपको, आप किसी के साथ भी जा सकते हैं, आप, आप साकिब मोहम्मद के साथ भी जा सकते हैं वाइस कैप्टनसी के लिए, आप सज्जाद अहमद के साथ जा सकते हैं, आप राजा वकार खान के साथ जा सकते हैं, आप के सिंह के साथ भी वाइस कैप्टनसी जा सकते हैं। कैप्टन आप भले ही एक रखिए लेकिन वाइस कैप्टन आप डिफरेंट डिफरेंट रखना है। तो चलिए दोस्तों ये तो डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो उसके लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ तो वहाँ से ज्वाइन कर लो, सभी ज्वाइन कर लो। और चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much दोस्तों।